हेलो एवरीवन और वेल्कम टू मार चानल ब्यूटी एंडाइन तो आज की हमारी रेसिपी है कदू की सबजी जनरली इसे कदीमा की सबजी भी कहते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने या कदू को अच्छे से धो कर छेल लिया है फिर इसे बड़े-बड़े क्यूपस मे काट ले में यहां के जी कदू की सबजी बना रही हूं आप अपने कॉरिंग इसकी क्वांटिक बढाया घटा सकते हैं सबजी के टेस्ट को इन्हांस करने के लिए मैं ले रही हूं एक टीस्पून अमचूर पावडर सबजी मसाला एक टीस्पून हल्दी पावडर तीस्पून और गरम मसाला यहां दो बड़े साइस की प्याज साथ लेसन की कलिया और बारी कटी हुई दो प्याज मसाली के लिए हमें चाहिए लाल मिर्च धरिया पावडर जीरा और काले मिर्च अब सारे खरे मसाला मोटा चॉप किया हुआ प्याज और लेसन की कलिया डालकर पीस ले अब flame on करें कराही में 4 चमच घी डाले और सारे कद्दू को अच्छे से सेलो फ्राइ कर ले अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कर ले अगर आपने अभी तक मेरे वीडियो का लाइक नहीं किया है तो लाइक भी जरूर करें इसे फ्राइ होने में चार से पांच मिनट लग जाएगा दो तीन मिनट और फ्राइ होने के बाद आप इसका कलर देख सकते हैं यह अच्छा सब्राउन हो चुका है अब इसे निकाल ले अब यहां फिर से दो चमस तेल डाले अब तरका के लिए हमें चाहिए तीज पत्ता जीरा अद्रक दो लाल मिर्च और हींग हींग मैं यहां एवरिस्ट का यूज कर रही हूं और दो बाड़ी कटे हुए प्याज अब यहां तेल में डालेंगे जीरा दो साबुत लाल मिर् और तीज पत्ता सबको अच्छे से भूण लें अधरक और हींग जब सारे मसाले अच्छे से चटक जाए फिर डालेंगे इसमें बारी कटे हुए प्याज बस अब को अच्छे से प्राई कर लें जब प्याज भूण जाए तो यहां डालेंगे नमक मैं यहां डेर चमस नमक का यूज कर रही हूँ आप अपने कॉर्डिंग डाल सकते हैं फिर डालेंगे सारे पीसे हुए मसाले जब सारा मसाला अच्छे से भूण जाए और सेपरेट होने लगे तब इसमें डालेंगे हल अल Aye Om यहां आणको सकते हैं मसाला और कट्ड़ों कि मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसमें हम देंगे पानी मेंक कि आपका पानी थोड़ा गर्म हो बस सब को अच्छे से मिक्स कर ले आप अपने एकॉर्डिंग ग्रेवी थिक या थिल रख सकते हैं मुझे यहां थिक ग्रेवी पसंद है तो मैं गाड़ी रख रही हूँ अब पांच से छे मिनट तक अच्छे से पका ले यहां मेरी सबजी बिल्कुल पक चुकी है अब लास्ट में डालेंगे अमचूर पाउडर थोड़ा सबजी मसाला और गर्म मसाला मैं सारे इंग्रीडियन्स के लिस्ट वीडियो के लास्ट में दे दूंगी आप वहां से चेक कर सकते हैं बस मेरी सबजी बल्कुल रेडियर सर्व करने के हो तुम मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग गाईज इंज्यो इस रेसिपी गाईज बया हुआ है एक हैंज थाईज